स्वागत है आपका bolta hindustan में, मैं हूं आपके साथ फरीन सभी। महिलाओं का होगा सम्मान, ये तो आपने खूब सुना होगा, लेकिन फिर भी गुंडे महिलाओं के साथ बदसलूकी करते हैं। गुंडे अपराधी प्रदेश से भाग गए हैं, तभी महिलाओं के कपड़े फाड़ते हुए वीडियो सामने आ जाते हैं। लड़की का फोन नंबर मांगते हैं, उसे बंधक बना लेते हैं, नग्न अवस्था में उसकी Video बनाई जाती है और फिर सड़क किनारे आपत्तिजनक हालत में छोड़कर भाग जाते हैं। ये सब होता रहा उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी में, जहां पर कोई लड़की रात में कैंपस में घूम भी नहीं सकती, क्योंकि कुछ गुंडे आकर उसे पकड़ लेंगे, उसके साथ बदतमीजी करेंगे, जबरदस्ती करेंगे, कपड़े फाड़ देंगे, Video बनाएंगे और इतना सब करने के बाद लड़की को फेंक कर फरार भी हो जाएंगे। खबर वाराणसी से है, जहां पर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की एक छात्रा रात में कैंपस में निकलती है, तभी बाइक सवार तीन लोग आ जाते हैं और उस लड़की को पकड़ लेते हैं। पहले लड़की को Kiss किया, फिर सारे कपड़े उतार कर उसकी Video बनवाई, लड़की का फोन नंबर लिया और 20 मिनट तक बंधक बनाने के बाद उसे छोड़ दिया। जिसके बाद छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, इंसाफ की मांग उठा रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि या उत्तर प्रदेश की हालत ऐसी हो गई है कि लड़कियां अपने कैंपस में भी सुरक्षित नहीं हैं। भाजपा सरकार चुनावों के लिए खूब प्रचार कर रही है, बोल रही है कि गुंडे प्रदेश छोड़कर जा चुके हैं, महिलाएं सुरक्षित हैं। जब इतनी ही महिलाओं के लिए काम करवाया जा रहा है तो ऐसी घटनाएं लगातार क्यों हो रही हैं? क्यों महिला सम्मान के नाम पर महिलाओं को धोखा दिया जा रहा है? योगी जी राजस्थान में जाकर महिलाओं के सम्मान पर वोट मांग रहे हैं, लेकिन उन्हें अपने राज्य में महिला सम्मान की जो उड़ती हुई धज्जियां नहीं दिखाई दे रही, जो महिला सम्मान की धज्जियां उनके राज्य में उड़ाई जा रही हैं वो उन्हें बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही। अगर गुंडे प्रदेश छोड़कर जा चुके हैं तो फिर ये कौन लोग हैं जो सरकार के झूठे महिला सम्मान की पोल खोल रहे हैं? इस घटना पर प्रियंका गांधी ने भी सरकार पर निशाना साधते हुए उन पर सवाल उठाए और ट्वीट करते हुए कहा कि बनारस में आईआईटी BHU की एक छात्रा पर यौन आक्रमण हुआ। विश्वविद्यालय परिसर में उस छात्रा के साथ जोर जबरदस्ती और दिल दहला देने वाली हिंसा की गई। हमलावरों ने घटना का Video भी बना लिया। छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन अब क्या BHU परिसर और आईआईटी जैसे शीर्ष संस्थान भी सुरक्षित नहीं है? प्रधानमंत्री जी के निर्वाचन क्षेत्र में एक छात्रा का अपने ही शिक्षण संस्थान के अंदर निर्भय होकर पैदल चलना क्या अब संभव नहीं रहा है? लेकिन अब सवाल ये भी है, जब उत्तर प्रदेश की हालत इतनी बुरी है तो भाजपा के नेता क्यों महिला सुरक्षा का ढोंग करते हैं, झूठ फैलाते हैं, जबकि सच्चाई सबके सामने है। ये कोई पहली घटना नहीं है जो प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ हो रही हो। ऐसी ना जाने कितनी ही घटनाएं सामने आती रहती हैं। ऐसे ही यूपी के बांदा में आटा चक्की पे गई महिला का गैंग रेप हुआ पहले, उसके बाद उसे तीन हिस्सों में काट भी दिया गया, उसके बाद फेंक दिया गया। अब आप खुद ही बताइए दोस्तों, ये कैसा राज है जो यूपी में चल रहा है, जहां पर बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है, उनके साथ रेप होता है, निर्वस्त्र कराया जाता है, Video बनाई जाती है, लेकिन फिर भी नेता महिलाओं के नाम पर वोट मांगते हैं, जबकि प्रदेश की हालत इतनी ज्यादा खराब है कि कोई लड़की कहीं जा नहीं सकती, उसे हमेशा डर सताता रहता है। लेकिन फिर भी सरकार तो ये बताने में लगी है कि प्रदेश में महिलाएं एकदम सुरक्षित है, सब गुंडे भाग भगा दिए गए हैं यहाँ से, सब लोग जो गुंडे थे, अपराधी थे, सब प्रदेश छोड़कर भाग गए हैं, खूब विकास हो रहा है, मतलब यूपी में सब एकदम चकाचक है, ऐसा सरकार बताने में लगी हुई है। खैर, आप लोगों की इस मुद्दे पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।